नमस्कार, अभिनंदन साथियों, जीत आईएएस की ऑनलाइन क्लासेस में आप सभी का स्वागत है। मैं मिथिलेश कुमार एक बार आप सभी लोगों का हार्दिक अभिनंदन करता हूं। इससे पहले की जो क्लास थी हमारी, इससे पहले की वीडियो में हमने तत्पुरुष और अव्ययीभाव समास के बारे में पढ़ा था। जो तत्पुरुष समास के भेद होते हैं उनके बारे में देखा था, कैसे पहचानेंगे, कारक के स्तर पर कैसे पहचानेंगे। बाकी अव्ययीभाव समास की जो पहचान होती है उस पर हमने विस्तृत चर्चा की थी। मित्रों, आज का जो हमारा टॉपिक है वो उससे आगे बढ़ेंगे हम लोग, समास के अन्य भेदों पर चर्चा करेंगे हम लोग। आज हम लोग कर्मधारय समास, द्विगु समास, द्वंद्व समास और बहुव्रीहि समास, इन चारों समासों पर चर्चा करेंगे हम लोग और इन्हें कैसे पहचानते हैं उदाहरण के साथ हम लोग देखेंगे, सीखेंगे मित्रों। तो आइए अब सीधे सीधे हम लोग बिंदु पे चलते हैं। प्रथमतः हम चलते हैं कर्मधारय समास पर। कर्मधारय समास क्या होता है, कैसे पहचानते हैं कर्मधारय समास को, आदि आदि इन चीजों पर हम चर्चा करेंगे। तो मित्रों, कर्मधारय समास जो होता है, कर्मधारय समास के दोनों पदों में या तो विशेषण विशेष्य संबंध होता है या उपमेय उपमान संबंध होता है। विशेषण विशेष्य संबंध से तात्पर्य ये हुआ कि कर्मधारय समास का एक पद विशेषण तो दूसरा पद विशेष्य होगा, या कई बार उभय पद विशेषण भी हो सकता है। उभय पद यदि विशेषण होता है तो भी कर्मधारय समास ही होता है। दूसरी चीज, कर्मधारय समास के दोनों पदों में यदि उपमेय उपमान का संबंध हो तो भी समास कर्मधारय ही होता है। उपमेय उपमान से तात्पर्य ये होता है कि उपमेय से तात्पर्य होता है जिसके लिए उपमा दी जाए, उपमान से तात्पर्य होता है कि जिसके द्वारा उपमा दी जाए। तो सामासिक पद में यदि उपमा का संबंध हो तो भी कर्मधारय होता है, सामासिक पद में यदि विशेषता का संबंध हो तो भी वो कर्मधारय होता है। अब इन संबंधों के आधार पर इसे हम दो तरीके से भी देख सकते हैं, विशेषतावाचक कर्मधारय समास और उपमानवाचक कर्मधारय समास। जिन पदों में विशेषण विशेष्य का संबंध हो वहां पर हम उसको विशेषतावाचक कर्मधारय समास के अंतर्गत रखते हैं। जहां जिन पदों में उपमेय उपमान का संबंध हो, रूपकत्व का संबंध हो, रूपक संबंध हो, एक शब्द से दूसरे शब्द के लिए रूपक बांधा गया हो, तो वहां पर उपमानवाचक कर्मधारय समास होता है। एक बार आप पुनः इस चीज को देख लें। उपमेय उपमान, उपमेय का तात्पर्य होता है जिसके लिए उपमा दी जाए। और उपमान से तात्पर्य होता है जिसके द्वारा उपमा दी जाए। इसी प्रकार विशेषण जिसके द्वारा विशेषता बताई जाए, और विशेष्य मतलब जिसकी विशेषता बताई जाए। तो चाहे विशेषण विशेष्य संबंध हो, चाहे उपमेय उपमान संबंध हो, दोनों ही परिस्थितियों में हमारा समास जो है वो कर्मधारय समास कहलाता है। कई बार इस स्तर पर पूछ दिए जाते हैं, तो आपको दोनों पदों में संबंध देखते हुए इसको डिसाइड करना होता है। विशेषण का संबंध है तो उसे विशेषतावाचक कर्मधारय कहेंगे, और यदि उपमा का संबंध है तो उसे उपमानवाचक कर्मधारय समास कहेंगे। अब आइए हम इसे कुछ उदाहरणों के द्वारा स्पष्ट करते हैं, देखते हैं। यहाँ पर हमने कुछ उदाहरण लिए हैं, देखेंगे उदाहरण को। पहला उदाहरण जो मैंने लिया है वो है नराधम। अब यदि आप इसका विग्रह करेंगे तो अधम है जो नर, या अधम है नर जो, अधम है जो नर या अधम है नर जो। अब यहाँ देखिए नर शब्द विशेष्य हो गया, अधम शब्द हो गया विशेषण। तो इन शब्दों को देख के विग्रह करने के बाद हमें पता चल जा रहा है कि यहाँ पर संबंध जो है वो विशेषण विशेष्य संबंध है, अर्थात ये विशेषता वाचक कर्मधारय समास का उदाहरण हुआ। दूसरा उदाहरण नवयुवक लिया है मैंने। नव है जो युवक, नव मतलब नया, तो नया शब्द विशेषण हो गया और युवक विशेष्य हो गया, अर्थात यहाँ भी दोनों पदों में क्या है, विशेषण विशेष्य संबंध है। नव है जो युवक, अर्थात ये भी विशेषतावाचक कर्मधारय हुआ। तीसरा उदाहरण हमने लिया है तन्वंगी, तनु अंगी, तनु अंगों वाली, तनु मतलब पतला विशेषण हो गया, अंगों वाली विशेष्य हो गई, तो यहां भी क्या हुआ, विशेषतावाचक कर्मधारय समास हुआ। अगला उदाहरण हमने लिया है मीनाक्षी, मीन के समान या सदृश। जहां भी उपमा का संबंध हो वहां पर आप जो शब्द प्रयोग करेंगे योजक के रूप में वो होगा समान, सदृश या रूपी। तीनों में से कोई भी शब्द आप प्रयोग कर सकते हैं, समान, सदृश या रूपी। तो यहाँ मीनाक्षी का विग्रह करते वक्त आप क्या ध्यान रखेंगे, मीन के समान या सदृश, अक्षी यानी आंखों वाली। अब यहाँ पर देखिए आंखों के लिए उपमा दी गई मछली के आंख से, जाहिर सी बात है ये क्या हो जाएगा, उपमानवाचक। दूसरी चीज ये भी है कि जब आप विग्रह करते हैं तो जहां पर समान सदृश शब्द आ गया वो समझिए वो उपमानवाचक है, और जहां पर जो आ जाता है वो विशेषतावाचक हो जाता है। जैसे अधम है जो नर, तो ये विशेषतावाचक हो गया। जहां पर आपको समान, सदृश या रूपी शब्द आए विग्रह करते वक्त, तो वहां पर आप सीधे सीधे कहेंगे ये उपमानवाचक कर्मधारय समास है। अगले उदाहरण में हमने लिया है लता देह, लता के समान या सदृश देह। अब यहाँ पर भी समान या सदृश आ रहा है, अर्थात ये भी क्या हुआ, उपमानवाचक हुआ। अगला जो उदाहरण हमने लिया है वो है राजीव लोचन। राजीव मतलब होता है कमल, लोचन मतलब नेत्र, आंख। यहाँ आंख के लिए उपमा दी गई है किससे, कमल से, अर्थात दोनों में क्या है, उपमेय उपमान संबंध है। अर्थात राजीव लोचन जो सामासिक पद है वो भी क्या है, उपमानवाचक कर्मधारय समास है। विग्रह कैसे करेंगे, राजीव रूपी लोचन या कमल रूपी नयन। तो इस प्रकार हम विग्रह के द्वारा इन दोनों को अलग-अलग भी पहचान सकते हैं कि कहाँ विशेषण का संबंध है, विशेषण विशेष से संबंध है, और कहाँ पर उपमेय उपमान संबंध है। इस तरीके से हम दोनों को अलग-अलग भी देख सकते हैं। और कुल मिला के हमें ये पहचानना है कि चाहे विशेषण विशेष से संबंध हो, चाहे उपमा का संबंध हो, ऑल टुगेदर कुल मिला जुला के समास जो होगा वो कर्मधारय होगा। अब इसके अगले भेद पर चलते हैं हम लोग मित्रों। अब हम लोग द्विगु समास पर चर्चा करेंगे। द्विगु, द्विगु समास को कैसे पहचानेंगे, क्या पहचान होती है और उसका विग्रह किस तरीके से किया जाता है। द्विगु समास की पहचान ये होती है साथियों, द्विगु समास में पूर्व पद जो होता है वो संख्यावाची होता है, न्यूमेरल्स होता है, कोई संख्या होती है। और जो उत्तर पद होता है, बाद का जो पद होता है वो संज्ञा होती है, नाउन। तो इसकी सिंपल पहचान ये है कि पूर्व पद जिस सामासिक पद का पूर्व पद संख्यावाची और उत्तर पद संज्ञा हो, उसे हम द्विगु समास की कोटि में रखते हैं, उसे हम द्विगु समास कहते हैं। साथियों यहाँ पर एक दो चीजें ध्यातव्य है, बिल्कुल आप ध्यान रखेंगे जहां पर कंफ्यूजन होता है। कई बार कुछ ऐसे सामासिक पद भी हमारे समक्ष आते हैं जिनका पूर्व पद संख्यावाची है और उत्तर पद संज्ञा है, बावजूद इस शर्त के सामासिक पद का अन्य अर्थ निकलता है, उस पर तीसरा अर्थ, कोई अन्य अर्थ जो है वो रूढ़ हो जाता है दोनों पदों से परे। तो ऐसी परिस्थिति में वो सामासिक पद जो है वो द्विगु के अंतर्गत नहीं रखा जाता, बल्कि उसे हम बहुव्रीहि के अंतर्गत रखते हैं। क्योंकि बहुव्रीहि समास की यही पहचान होती है कि उसमें दोनों पदों से इतर, दोनों पदों से परे अन्यार्थ रूढ़ हो जाता है। सामासिक पद का एक अलग ही अर्थ निकलता है। तो यहाँ पर भी ये चीज आपको ध्यान रखना है, क्योंकि कई बार बच्चे सिर्फ कंडीशन याद रखते हैं और उसी के आधार पर सारा काम करते हैं, तो ऐसी स्थिति में गलत हो सकता है आपसे। तो ये ध्यान रखेंगे कि पूर्व पद संख्यावाची और उत्तर पद संज्ञा होने के बावजूद यदि सामासिक पद से कोई अन्य अर्थ निकलता है तो वो समास बहुव्रीहि हो जाता है। यहाँ पर आपको ये ध्यान रखना है कि अन्यार्थ न निकले, पूर्व पद संख्यावाची हो और उत्तर पद संज्ञा हो। जहां तक विग्रह करने का प्रश्न है तो द्विगु समास का विग्रह करते वक्त हम समाहार, समूह, सम्मिश्रण, इस तरह के योजक शब्द का प्रयोग करते हैं। दोनों पदों को मिलाने के लिए हम समाहार, समाहार का मतलब होता है जोड़ या समूह या सम्मिश्रण, जैसा शब्द होगा उसके मुताबिक हम इन शब्दों में से रखते हैं और इसी से पहचान में आता है कि ये समास जो है वो द्विगु है। तो द्विगु समास के विग्रह करते वक्त आप खास ये ध्यान रखेंगे कि उसमें शब्दानुसार आप समाहार, समूह या सम्मिश्रण शब्द का प्रयोग करेंगे। जहां पर इन तीनों में से जो कन्वीनियंट हो, जो सुटेबल हो, जिस शब्द की सुटेबिलिटी बनती है उसी का प्रयोग करते हैं। और दूसरी चीज ये ध्यान रखनी है आपको कि सामासिक पद से कोई अन्यार्थ न निकलता हो, अन्यार्थ निकलने के बाद वो समास द्विगु नहीं रहता। तो आइए अब इसे हम कुछ उदाहरणों के द्वारा समझते हैं, विग्रह करके देखते हैं और विग्रह के आधार पर समझते हैं कि द्विगु समास कैसे पहचानेंगे, कैसे हम इसका विग्रह करेंगे। इसमें मैंने पहला जो उदाहरण लिया है वो लिया है दोपहर। विग्रह करते वक्त जैसा कि मैंने पहले शब्द बताया, दोपहर का जब विग्रह करेंगे तो इसका विग्रह होगा दो पहरों का समाहार, दो पहरों का समाहार। दूसरा पद जो मैंने लिया है चतुर्युग, चतुः मतलब चार, तो यहां पर विग्रह करते वक्त आप कैसे विग्रह करेंगे, चार युगों का समाहार। अगला शब्द मैंने लिया है त्रिफला, तीन फलों का समाहार। अगला शब्द मैंने लिया है पंचामृत। अब देखिए अमृत, पंचामृत जो है ये द्रव अवस्था में होते हैं, द्रव के रूप में होते हैं, तो जाहिर सी बात है कि यहाँ पर यदि हम समाहार शब्द का प्रयोग करें तो गलत होगा, या समूह शब्द का प्रयोग करें तो भी गलत होगा। तो जाहिर सी बात है कि पंचामृत का विग्रह करते वक्त हमें ये ध्यान रखना है कि पांच अमृतों का सम्मिश्रण या मिश्रण।
अगला शब्द मैंने लिया है सप्तर्षि, सात ऋषियों का। अगर यहाँ पर आपने समाहार कर दिया या सम्मिश्रण कर दिया तो गलत हो जाएगा, भाव ही गलत हो जाएगा। तो जाहिर सी बात है कि जब ऋषि की बात आ रही है तो वहां पर हम क्या करेंगे, समूह करेंगे। सप्तर्षि का विग्रह सात ऋषियों का समूह। तो इस तरीके से आपको शब्द के अनुसार वहां पर शब्द प्रयोग करना है कि कहां पर आप समाहार रखेंगे, कहां पर आप समूह रखेंगे और कहां पर आप मिश्रण या सम्मिश्रण जैसे शब्द रखेंगे। इसके लिए शब्द, उनके अर्थ, उनके भाव की प्रतीति होनी, जानकारी होनी आवश्यक होती है, तभी आप सही विग्रह कर पाते हैं। साथियों, अब हम चर्चा करेंगे द्वंद्व समास की। द्वंद्व समास जो होते हैं ये बड़े ही सरल होते हैं, जिसने कभी समास नहीं पढ़ा होता है वो भी पहचान लेता है द्वंद्व समास को, क्योंकि द्वंद्व समास में इसकी खास पहचान यही है कि द्वंद्व समास के दोनों पद प्रधान होते हैं, अर्थात दोनों ही पद जो होते हैं वो समान महत्व के होते हैं। तो पारिभाषिक रूप में हमें अगर इसकी परिभाषा देनी है तो हम इसकी परिभाषा यूं देते हैं कि जिस सामासिक पद में दोनों पद प्रधान हो तथा दोनों ही पद संज्ञा अथवा संज्ञा समूह हो, उसे हम द्वंद्व समास कहते हैं। द्वंद्व समास की एक सामान्य सी पहचान ये भी होती है साथियों कि द्वंद्व समास के दोनों पदों के मध्य प्रायः योजक चिन्ह का प्रयोग होता है। प्रायः योजक चिन्ह का प्रयोग होने से आप सीधे सीधे ये समझ लें कि ये अनिवार्य नहीं होता कि हर वो द्वंद्व समास जिसके बीच में योजक चिन्ह हो, ऐसा जरूरी नहीं होता। हर द्वंद्व समास के बीच में, मध्य में, द्वंद्व समास के मध्य में योजक चिन्ह नहीं होता। बिना योजक चिन्ह के भी द्वंद्व समास होते हैं। कई बार विपरीत शब्दों को एक साथ संधि करके लिख देने के बाद उसमें योजक चिन्ह की आवश्यकता नहीं होती। तो ये कोई पैरामीटर नहीं होता, ये कोई मानक नहीं होता कि आप योजक चिन्ह के आधार पर ही द्वंद्व समास को पहचानें। साथ ही अगर इसके दूसरे पहलू को देखते हैं तो बहुत सारे ऐसे शब्द मिलते हैं आपको जिनके बीच योजक चिन्ह होता है लेकिन वो द्वंद्व समास नहीं होते, क्योंकि जब भी शब्द की पुनरावृत्ति होती है, कोई भी एक शब्द दोबारा जब रिपीट होता है तो उनके बीच में भी योजक चिन्ह होता है। तो जाहिर सी बात है कि वहाँ एक ही शब्द दो बार आता है तो वो भी द्वंद्व समास नहीं हो सकता। तो ये एक सामान्य परिभाषा के रूप में हम अवश्य कहते हैं कि द्वंद्व समास के पदों के मध्य योजक चिन्ह का प्रयोग होता है, लेकिन यदि आप इसे अनिवार्य समझ लें, इसे पैरामीटर मान लें कि ये एक मानक है, यही मानक है, तो ऐसा मानना गलत होता है। बिना योजक चिन्ह के भी द्वंद्व समास होते हैं और सारे योजक चिन्ह वाले शब्द द्वंद्व समास नहीं होते, इसका ध्यान रखेंगे।
तो परिभाषा आप समझ चुके हैं कि इसमें दोनों पद प्रधान होते हैं और दोनों ही पद जो होते हैं वो संज्ञा अथवा संज्ञा समूह होते हैं। अब इसमें दूसरी चीज ये होती है द्वंद्व समास में कि इसके जो दोनों पद होते हैं उनके पदों की प्रकृति के आधार पर इनके विग्रह का ध्यान हमें रखना होता है। कई बार क्या होते हैं कि दोनों पद जो होते हैं वो एक दूसरे से संयुक्त होते हैं, जुड़े हुए होते हैं, तो ऐसी स्थिति में हम उसे समाहार द्वंद्व की संज्ञा देते हैं। और चूंकि दोनों पद जो हैं एक दूसरे से संबंधित हैं, उन दोनों पदों में समाहार का संबंध है यानी जोड़ का संबंध है, तो वहां पर विग्रह करते वक्त हमें निश्चित रूप से योजक शब्द के रूप में और का प्रयोग करना चाहिए। दूसरी स्थिति तब बनती है जहां पर सामासिक पद के दोनों ही पद एक दूसरे से सर्वथा भिन्न होते हैं, इतरेतर द्वंद्व। जहां पर जोड़ना है वहां पर समाहार द्वंद्व, जहां दोनों ही पद एक दूसरे से सर्वथा भिन्न होते हैं उसे हम इतरेतर द्वंद्व की श्रेणी में रखते हैं। कुल मिला जुला के हमें पहचानना द्वंद्व ही है, लेकिन उसके अंदर जाके यदि पूछी जाए ये चीज तो ये ध्यान रखेंगे कि कुछ शब्दों में, कुछ पदों में समाहार संबंध होता है और कुछ पदों में इतरेतर संबंध होता है, यानी दोनों एक दूसरे से सर्वथा भिन्न होते हैं। तो जहां पर इतरेतर संबंध होता है वहां पर आप या और कोई भी शब्द लगाकर विग्रह करें, लेकिन जहां पर समाहार संबंध है वहां पर आपको योजक शब्द के रूप में और का ही प्रयोग करना चाहिए, तभी आपका विग्रह सही होता है, अन्यथा शब्द का भाव जो होता है वो गलत हो जाता है। तो ये, ये आप ध्यान रखेंगे कि कहां पर आपको समाहार संबंध उसके अनुसार विग्रह करना है, कहां पर आपका इतरेतर संबंध है वहां पर आपको विग्रह उसके अनुसार करना है। तो ये अब इसे हम कुछ उदाहरणों के द्वारा देखते हैं। उदाहरण से आपको बिल्कुल ही स्पष्ट हो जाएगा कि सामासिक पद कैसा है तो उसमें हम और लगाएंगे, सामासिक पद कैसा है तो उसमें हम या का प्रयोग करेंगे। साथ ही कुछ ऐसे हम उदाहरण की चर्चा करेंगे जहां पर बिना योजक चिन्ह के ही आपको द्वंद्व समास मिलेगा। ऐसे सामासिक पद होंगे जिनमें कोई योजक चिन्ह नहीं है, फिर भी आप देखेंगे आपको लग जाएगा कि हाँ ये भी द्वंद्व समास है या होता है। अब देखिए इन उदाहरणों से आप देख सकते हैं, यहाँ पर पहला उदाहरण जो मैंने लिखा है, पहला शब्द जो लिखा है वो है द्वैता द्वैत। इनके बीच कोई योजक चिन्ह नहीं है, फिर भी सामासिक पद का अगर आप विग्रह करते हैं तो इसका विग्रह होगा द्वैत या अद्वैत। अगला पद जो मैंने लिखा है वो है भेदाभेद, कोई योजक चिन्ह नहीं है, विग्रह करेंगे भेद या अभेद। तीसरा पद मैंने लिखा है सुरासुर, विग्रह करेंगे सुर या असुर।
चौथा पद जो मैंने लिखा है वो लिखा है मानापमान, मान या अपमान। ये सारे शब्द संधि से निर्मित हैं, संधि के द्वारा बने हुए हैं और इसमें परस्पर विरोधी शब्द जुड़े हुए हैं। पहले शब्द, दूसरा शब्द जो उसके बाद आ रहा है उसमें अ उपसर्ग लग के उसका विलोम शब्द है। तो इस प्रकार इनमें कोई योजक चिन्ह प्रयुक्त नहीं है, फिर भी दोनों ही शब्द समान महत्व के एक दूसरे के विरोधी शब्द हैं, इसलिए यहाँ भी क्या होगा, द्वंद्व समास होगा, जबकि यहाँ पर कोई योजक चिन्ह नहीं है। इसके बाद अगले तरह के अगला जो टाइप है, उदाहरण हमने लिखे हैं दाल रोटी। बड़ी सामान्य सी बात है, आप सभी समझते हैं इस चीज को कि दाल और रोटी कभी भी विकल्पतः प्रयोग नहीं किए जा सकते, एक दूसरे के विकल्प के रूप में नहीं प्रयुक्त हो सकते। जब भी इनका उपयोग करता है मनुष्य या कोई भी, तो वो इनको साथ मिला करके इनका उपयोग करता है, दोनों को मिला करके, जोड़ करके, दाल और रोटी मिला के ही तो खाते हैं, ऐसा तो नहीं कह सकते ना। जैसे कई बार सेंटेंस में हम सामासिक पदों का यूज करते हैं, सामासिक पद का प्रयोग करते हैं। जैसे मैं दाल रोटी के लिए काम कर रहा हूं, अगर किसी ने ऐसा सेंटेंस कहा तो इसका ये मतलब कतई नहीं होता कि दाल या रोटी के लिए, इसका हमेशा यही मतलब निकलेगा कि दाल और रोटी के लिए। तो जाहिर सी बात है कि जो इस तरह के पद होंगे, आपको दोनों जो सामासिक पद है उसके दोनों शब्दों को देखना होता है और उसके अनुरूप फिर आपको और अथवा या जो भी योजक शब्द आप डिसाइड करेंगे वो शब्दों की प्रकृति को ध्यान में रखते हुए करेंगे। यहाँ पर दाल रोटी का विग्रह जो होगा वो दाल और रोटी होगा, दाल या रोटी नहीं हो सकता। लोटा डोरी, लोटा और डोरी, घर आंगन, घर और आंगन, क्योंकि ये एक दूसरे से अभिन्न होते हैं, जुड़े होते हैं। तो जहां सामासिक पद में समाहार संबंध, वहां पर आप और का प्रयोग करेंगे। जहां समाहार संबंध नहीं है वहां पर आप आवश्यकता अनुसार या का भी प्रयोग कर सकते हैं, और का भी प्रयोग कर सकते हैं, दोनों में से किसी का प्रयोग कर सकते हैं। तो विग्रह करते वक्त इन चीजों का ध्यान रखना है। बाकी द्वंद्व समास बड़ा ही सरल होता है, सभी बच्चे पहचान ही लेते हैं। अब हम समास के अंतिम भेद बहुव्रीहि समास की चर्चा करेंगे। बहुव्रीहि समास कैसे पहचानते हैं, किस तरीके से विग्रह करते हैं। साथियों, परिभाषा के रूप में अगर याद रखना है तो बहुव्रीहि समास की सिंपल सी परिभाषा यही होती है कि जिस सामासिक पद में अन्य पद प्रधान हो उसे बहुव्रीहि समास कहा जाता है।
अन्य पद प्रधान होने से तात्पर्य ये होता है कि सामासिक पद में जो दो सामासिक, दो अलग-अलग जो शब्द या पद जुड़े हुए हैं, उन दोनों पदों से परे, उन दोनों पदों से भिन्न एक तीसरा अर्थ, अन्यार्थ जो है वो सामासिक पद के लिए रूढ़ हो जाए। अन्यार्थ रूढ़ हो जाता है अर्थात तीसरा अर्थ निकलता है। तो सामान्यतः मित्रों परिभाषा तो यही दी जाती है कि जिस सामासिक पद का अन्य पद प्रधान हो वो बहुव्रीहि समास होता है। बावजूद इसके इसमें अलग-अलग भेद भी होते हैं, वो पूछे जाते हैं। तो इस तरीके से बहुव्रीहि समास को हम तीन कोटियों में रखते हैं। एक तो समानाधिकरण बहुव्रीहि होता है, दूसरा तुल्य योग बहुव्रीहि होता है और तीसरा व्यतिहार बहुव्रीहि होता है। जो समानाधिकरण बहुव्रीहि समास होते हैं, ऐसे सामासिक पद जिनमें अन्यार्थ रूढ़ हो जाए उसे हम समानाधिकरण बहुव्रीहि के अंतर्गत रखते हैं। तुल्य योग बहुव्रीहि के अंतर्गत वे सामासिक पद रखे जाते हैं जो सहवाचक होते हैं। सहवाचक से तात्पर्य होता है साथ का सूचक, मतलब इस तरह के सामासिक पद जिनमें स उपसर्ग लगा हो, सह शब्द का ह लुप्त हो जाता है, स उपसर्ग के रूप में बचता है, जैसे सपरिवार, परिवार के साथ। तो इस तरह के जो पद होते हैं वो तुल्य योग बहुव्रीहि के अंतर्गत रखे जाते हैं। तीसरा जो इसका भेद होता है साथियों वो होता है व्यतिहार बहुव्रीहि। व्यतिहार व्यतिहार बहुव्रीहि समास के अंतर्गत वे सामासिक पद रखे जाते हैं जो घात प्रतिघात सूचक होते हैं। घात प्रतिघात से तात्पर्य होता है लड़ाई झगड़े से। तो जहां पर घात प्रतिघात सूचक शब्द हों वो भी बहुव्रीहि समास होता है। अब आइए हम इन्हें कुछ उदाहरणों के द्वारा समझते हैं कि इनको हम किस तरीके से अलग-अलग पहचानेंगे। जैसे मैंने शब्द लिखा यहाँ पर जलज, तो इसका विग्रह हुआ जल से जन्मा हुआ या जल से उत्पन्न, अर्थात कमल। यहां तीसरा अर्थ, यहां दोनों पद जो हैं जल और ज मतलब जन्मा हुआ, जल से जन्मा हुआ, जल से उत्पन्न, लेकिन सामासिक पद का जो अर्थ है वो है कमल। यदि हम कहें वक्रतुंड, वक्र मतलब टेढ़ी, टेढ़ा, तुंड मतलब नाक, टेढ़ी नाक वाले या टेढ़ी नाक है जिनकी, अर्थात गणेश। तो यहाँ पर दोनों पदों से परे अर्थ निकलता है, इसलिए इसको हम रखते हैं समानाधिकरण बहुव्रीहि के अंतर्गत, जहां अन्यार्थ रूढ़ हो जाता है। बहुत सारे ऐसे शब्द होते हैं, जैसे हम कहें सहस्राक्ष यानी हजार आंखों वाला। हजार आंखों वाला कौन होता है? इंद्र, इंद्र को कहा जाता है। तो इस पर सहस्र मतलब हजार, अक्ष मतलब आंख, लेकिन इस पर अन्यार्थ रूढ़ क्या हो गया? इंद्र। तो यहाँ पर तीसरा अर्थ रूढ़ हो जा रहा है। हम कहें कुसुमायुध, कुसुम यानी फूल, आयुध मतलब अस्त्र शस्त्र हथियार, कुसुम है आयुध जिसका अर्थात कामदेव। तो यहाँ पर दोनों पदों से परे तीसरा अर्थ अन्यार्थ रूढ़ हो जाता है। इसको हम रखते हैं समानाधिकरण बहुव्रीहि के अंतर्गत। नेक्स्ट अगला जो है हमारा तुल्य योग बहुव्रीहि। जैसा कि मैं पहले भी बता चुका आपको कि इसमें सहवाचक शब्द होते हैं, सह के ह का लोप हो जाता है, स उपसर्ग के रूप में जुड़ जाता है। जैसे इस तरह के शब्द मैं कहूं कि सपरिवार, सहास, सकुशल, सदेह, बहुत सारे शब्द हो सकते हैं। सपरिवार जब इनका विग्रह करते हैं परिवार के साथ, सहास हंसी के साथ, सकुशल कुशलता के साथ, सप्रेम प्रेम के साथ, सधन्यवाद धन्यवाद के साथ। तो इस तरह के जो सामासिक पद होते हैं उनको हम रखते हैं तुल्य योग बहुव्रीहि के अंतर्गत। ये खास ध्यान रखेंगे, प्रायः बच्चे इसमें गलत कर जाते हैं और इसको अव्ययी भाव करके आ जाते हैं, तो इसका खास ध्यान रखेंगे। सहवाचक शब्द ये तुल्य योग बहुव्रीहि समास होते हैं। तीसरा जो है व्यतिहार बहुव्रीहि समास। इसमें जो पद आते हैं वो घात प्रतिघात, लड़ाई झगड़े से संबंधित होते हैं। जैसे इस तरह के शब्द आप देखिए, लाठा लाठी, मुष्टा मुष्टि, लाठा लाठी, मुष्टा मुष्टि, केसा केसी, इस तरह के बहुत सारे शब्द होते हैं। इनका जो विग्रह होता है वो ये होता है कि लाठी लाठी से किया गया झगड़ा या लड़ाई, मुष्टा मुष्टि मुक्के मुक्के से किया गया झगड़ा या लड़ाई। तो इसमें जो भी पद आते हैं उनसे लड़ाई झगड़े का ही भाव आता है, इसलिए इसको रखा जाता है व्यतिहार बहुव्रीहि में। इसकी खास पहचान ये रखेंगे कि ये घात प्रतिघात सूचक होते हैं। यहाँ भी बच्चों को एक कंफ्यूजन होता है, इनमें जो शब्द देखते हैं बच्चे तो उन्हें लगता है कि ये द्वंद्व समास है। यहाँ बिल्कुल ये स्ट्रिक्टली ध्यान रखेंगे, द्वंद्व समास के दोनों पद जो होते हैं वो अलग-अलग होते हैं, भिन्न होते हैं। यहाँ दोनों पद देखिए एक ही है, लाठा लाठी, सिर्फ लिंगगत अंतर है शब्द के लेखन में, लिंग का अंतर है, एक लाठा एक लाठी लिखा गया है, बाकी शब्द जो है वो एक ही है। जबकि द्वंद्व समास जो होते हैं उसमें दोनों पद भिन्न होते हैं। तो ये खास ध्यान रखेंगे तुल्ययोग बहुव्रीहि का और व्यतिहार बहुव्रीहि का। इस तरीके से हम बहुव्रीहि समास को पहचानते हैं, विग्रह करते हैं।
जो समानाधिकरण होते हैं उनमें अन्यार्थ रूढ़ हो जाता है, तीसरा अर्थ निकलता है। विग्रह करते वक्त आप तीसरा अर्थ लिखें न लिखें ये मायने नहीं रखता है, विग्रह सही होना चाहिए। फिर भी हम इसलिए तीसरा अर्थ लिखते हैं या सजेस्ट किया जाता है लिखने के लिए कि उसी के बहाने आपको उसके पर्यायवाची एक शब्द याद हो जाता है। तो ये होता है। बाकी तुल्ययोग आपने देख ही लिया, जो सहवाचक शब्द होते हैं, व्यतिहार यानी घात प्रतिघात सूचक अर्थात लड़ाई झगड़े से संबंधित शब्द होते हैं। तो ये हमारा समास का टॉपिक आज पूरा हुआ, कंक्लूड हो गया। हमने सभी समास के भेदों को उदाहरण के साथ देखा, समझा। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी लोग इसको अच्छे से समझ चुके होंगे। और इसमें याद रखने के लिए अगर एक लाइन में आपको पूरा समास याद रखना है तो आप ये ध्यान रखें कि पूर्व पद प्रधान मतलब अव्ययी भाव, उत्तर पद प्रधान मतलब तत्पुरुष, विशेषण विशेष्य संबंध या उपमेय उपमान संबंध है तो कर्मधारय है, पूर्व पद संख्यावाची है तो द्विगु है, उभय पद प्रधान है तो द्वंद्व है, और अन्य पद प्रधान है तो बहुव्रीहि है। तो इस तरीके से एक लाइन में आप छह के छह समास इसको याद रख सकते हैं और इसे आसानी से कर सकते हैं। मित्रों, एक बार मैं आप लोगों से फिर कहूँगा कि कोई भी जो वीडियो आप देखते हैं उसे आद्योपांत देखें, शुरू से अंत तक देखें, तभी आप हर चीज़ के निष्कर्ष तक पहुंच पाएंगे और हर चीज़ को गहराई से समझ पाएंगे। तो इसलिए मेरा आप सभी से एक बार रिक्वेस्ट है कि आप लोग वीडियो को पूरा देखें। अगर आपने Jeet IAS के चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे साथ जुड़े रहें, बने रहें और अपनी पढ़ाई को जारी रखें। साथ ही मित्रों, आप लोगों के जो कमेंट्स आते हैं, बहुमूल्य कमेंट्स आते हैं, वो भी अपना देना, कमेंट्स अपना देना, अपनी क्वेरीज भी उसमें कमेंट्स में डालना आप सभी जारी रखें। आप सभी की क्वेरीज हम तक पहुंचेगी तो आप सभी की जो रिक्वायरमेंट है, आप सभी की जो वांछित जानकारियां हैं, हम उसे आप तक पहुंचाएंगे। इन शब्दों के साथ ही मैं आज के वीडियो का समापन करता हूं मित्रों। धन्यवाद। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ।